एक ऐसी फाइनेंशियल मिस्टेक जो हर कोई करता है इंश्योरेंस पॉलिसीज को बाय करने के टाइम पर, लेकिन अगर आप इंश्योरेंस पॉलिसीज बाय कर रहे हैं तो आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है, नहीं तो आपके इन्वेस्टमेंट जीरो होने में टाइम नहीं लगेगा। और सबसे बड़ी गलती क्या है पता है? सबसे बड़ी गलती यह है कि लाइफ इंश्योरेंस या health insurance लेने के टाइम पर accidentalinsurance ना लेना या एक्सीडेंटल कवर ना लेना। और अगर आप लोग आजकल की लाइफस्टाइल को देखेंगे तो आजकल की लाइफस्टाइल के हिसाब से एक्सीडेंटल कवर या accidentalinsurance काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। अब आखिर ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इसमें ऐसी क्या चीज कवर होती है जो health insurance और लाइफ इंश्योरेंस में कवर नहीं होती है। और एक्सीडेंटल कवर या accidentalinsurance से जुड़ी और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो और आज के वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप मत करना, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब देखो, जब भी किसी का एक्सीडेंट होता है तो उस एक्सीडेंट की वजह से तीन आउटकम्स हो सकते हैं। नंबर वन, एक्सीडेंट में डेथ हो सकती है। नंबर टू, एक्सीडेंट में डिसेबिलिटी हो सकती है। और नंबर थ्री, हॉस्पिटलाइजेशन हो सकता है सीवियर इंजरीज की वजह से। देखो, तीनों पॉसिबल केसेस में से कुछ भी होता है तो आपके इन्वेस्टमेंट को जीरो होने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आपने लाइफ इंश्योरेंस ली है, अगर आपने health insurance ली है तो आपकी थोड़ी बहुत सेफ्टी हो जाएगी, लेकिन आपके इन्वेस्टमेंट पर बहुत इंपैक्ट पड़ेगा अगर एक्सीडेंटल कवर नहीं होगा तो, क्योंकि एक्सीडेंट होने के बाद जितने भी हॉस्पिटलाइजेशन के खर्चे होते हैं वो नॉर्मल नहीं होते हैं, तो नॉर्मल से काफी गुना ज्यादा होते हैं और इसीलिए ज्यादातर लोग एक्सीडेंट होने के बाद प्रॉपर इलाज नहीं करवा पाते हैं। अब देखो, आपको लग रहा होगा कि health insurance में आपको ये सारी चीजें कवर करके मिलेगी, लेकिन अगर आप लोग health insurance के टर्म्स एंड कंडीशंस को देखेंगे तो market के ज्यादातर health insurance पॉलिसीज में आप लोगों को ये पता चलेगा कि वहां पर बहुत सारे लिमिटेशंस हैं। जैसे कि अगर आप लोग एक्सीडेंट के अलावा किसी और रीजन की वजह से हॉस्पिटलाइज होते हैं तब भी वहां पर बहुत ज्यादा लिमिटेशन होती है। आप लोगों को रूम रेंट में इतना ही मिलेगा, आप लोगों को मेडिकल्स में इतने ही मिलेंगे, आप लोगों को डॉक्टर फीस का, कंसल्टेशन फीस का इतने अमाउंट तक का ही पैसा आपको रीइंबर्समेंट मिलेगा। या तो अभी रिसेंट केसेस में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की अपडेट आने के बाद से कैशलेस क्लेम एवरीवेयर हो चुका है, तो यहाँ पर इन सारी चीजों की केसेस काफी कम हो चुके हैं। लेकिन अगर मैं आसान भाषा में कहूँ तो एक्सीडेंट के केस में इंश्योरेंस पॉलिसीज उतना काम नहीं आती हैं। और स्पेसिफिकली अगर आपके पास लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है, अगर आपके पास health insurance पॉलिसीज भी हैं तो इस चीज का इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता है। अगर आपने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली है, अगर आपने health insurance पॉलिसी ली है तो यहाँ पर एड ऑन लेकर आप लोग एक्सीडेंटल कवर ले सकते हैं। आपको आपके लाइफ इंश्योरेंस या health insurance की पॉलिसी के प्रीमियम में थोड़ा सा एडिशन करके पे करना पड़ेगा और इस एडिशनल पेमेंट की वजह से आपको एक्सीडेंटल कवर भी मिल जाएगा। करंटली आपने जिस किसी भी कंपनी से इंश्योरेंस पॉलिसीज ली हैं, फिर चाहे वो लाइफ इंश्योरेंस हो या health insurance हो, आपको आपकी कंपनी के साथ कॉन्टैक्ट करना है और उसमें accidental add on cover add करवाना है। और accidental add on cover add करवाने की वजह से आपके इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो में काफी ज्यादा चेंजेस होंगे। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपके इंश्योरेंस पॉलिसीज के प्रीमियम का अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा।
अब देखो market में ना ज्यादातर बैंक्स अपने क्रेडिट कार्ड पर accidental insurance cover provide करते हैं। अब इनकी कंडीशन भी होती है कि आपको एक महीने में एक बार तो डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करना है कैश विड्रॉ करने के लिए या मर्चेंट के आउटलेट्स पर। और अगर आप ये काम कर लेते हैं तो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी अगले थर्टी डेज के लिए एक्टिवेटेड रहती है। अब इसका मतलब ये है कि डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करने पर आपको फाइव लाख या सेवन लाख या टू पॉइंट फाइव लाख जितना भी आपका बैंक स्पेसिफाई करता है उस डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करने पर उतने की Accidental Insurance cover आपको मिलती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप लोग डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं और इस पॉलिसीज को एक्टिवेटेड रखते हैं तो आपको पूरा का पूरा क्लेम मिलेगा या आपको पूरी की पूरी हेल्प की जाएगी इस Accidental Insurance cover के अंडर। बैंक के भी कुछ स्पेशल रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं इन Accidental Insurance cover पॉलिसीज पर, जहां पर बैंक कुछ सर्टेन केसेस में पॉलिसीज को एग्जीक्यूट करता है लेकिन कुछ सर्टेन केसेस में पॉलिसीज को एग्जीक्यूट नहीं कर पाता है, आपके क्लेम या आपके प्रोसेस में डिनाई कर देता है। तो आपको आपके बैंक के साथ जरूर चेक करना है कि कौन-कौन सी कंडीशंस में, तो आपको आपके बैंक के साथ जरूर चेक करना है कि कौन से केसेस में आपको एक्सीडेंटल कवर इंश्योरेंस मिलेगा और इस चीज का बेनिफिट आप उठा सकते हैं। क्या-क्या लिमिटेशंस है आपको ये भी चेक करनी है और क्या-क्या करना है और कितने तक का आपको कौन से केसेस में बेनिफिट मिलेगा, ये चीज आपको बैंक से क्लियर करके लेनी है। अब बाय द वे आप लोग health insurance पॉलिसीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो let us know in the comment section. और अगर आपका कोई भी डाउट है health insurance को लेकर या लाइफ इंश्योरेंस को लेकर या तो किसी भी चीज को लेकर कोई भी डाउट है तो let us know in the comment section. आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.